विवेकानंद जी ने अपनी फिलॉसफी वहीं शिकागो के भाषण में देनी शुरू कर दी थी। उनकी फिलॉसफी भारत की फिलॉसफी है, उसमें थोड़ा बहुत नए ज़माने के हिसाब से उन्होंने परिवर्तन किया है। शंकराचार्य का जो वेदांत है, जिसको ऑफिशियल फिलॉसफी ऑफ इंडिया कहा जाता है, भारत की अधिकारी, भारत का अधिकारी दर्शन। आप दुनिया में किसी से बात करो भारत के दर्शन की तो वो वेदांत शंकर पर ही चला जाएगा। वो न्याय की बात नहीं करेगा, वैशेषिक की बात नहीं करेगा, सांख्य की नहीं करेगा, वेदांत की नहीं करेगा। वो कहेगा तो इसलिए जो हमारी ऑफिशियल फिलॉसफी है, जिसके नाम से दुनिया हमें जानती है, वो फिलॉसफी है हमारी वेदांत की। और उस वेदांत को पराकाष्ठा पर ले गए थे शंकराचार्य अपने अद्वैत वेदांत में। तो हमारे जो विवेकानंद जी हैं, उन्होंने उस फिलॉसफी को ही भारत की अधिकृत फिलॉसफी के रूप में स्वीकार किया, उसमें थोड़ा सा परिवर्तन कर दिया, इसलिए अब इनकी फिलॉसफी का नाम न्यू वेदांत हो गया, एन ई ओ। चाहे डब्लू लगा दो, लेकिन उन्होंने ओ लगाया है, एन ई ओ, न्यू वेदांत। वेदांत का आज के युग के अनुसार या पाश्चात्य लोगों को समझाने के अनुसार जो गूढ़ शब्दावली शंकराचार्य ने प्रयोग की, उसको वेस्टर्न टर्मिनोलॉजी में ला करके और उसी फिलॉसफी को हम सामने रख दें दुनिया के, तो विवेकानंद ने बहुत बड़ा काम किया। <clears throat> क्योंकि वेदांत में सबसे बड़ी बात ये थी शंकराचार्य में कि बड़े गहरे गहरे अर्थों वाले सूत्र उसने शंकराचार्य ने दिए थे। तो हम शंकराचार्य की फ़िलॉसफी को या भारत की वेदांत की फ़िलॉसफी को अगर दुनिया के सामने रखना चाहते हैं तो हमें थोड़ा सा सरलीकरण करना पड़ेगा। तो विवेकानंद जी ने वहाँ पहले जाकर अपना जो परिचय दिया वो ये किया कि भारत की फ़िलॉसफी क्या है, और भारत की फ़िलॉसफी को ही उन्होंने, विवेकानंद के पांच भाषण हुए, पांच भाषण में उन्होंने भारत के सारा दर्शन जो है उसको निचोड़ करके रख दिया। लेकिन मुख्य दर्शन जो फिलॉसफी थी वो जो था वो तो तीसरा जो उनका भाषण हुआ था उसमें हिंदू धर्म क्या है, पहले उन्होंने बताया भारतीय संस्कृति क्या है, फिर उस भारतीय संस्कृति का आधार हिंदू धर्म है। आज तक जो भारतीय संस्कृति अक्षुण्य बनी हुई है, सारी दुनिया की संस्कृतियां मिट गईं और भारत में अभी तक ये संस्कृति नहीं मिटी, ऐसी की ऐसी चल रही है। ये किस लिए चल रही है कि हिंदू धर्म जो है उसके अंदर कुछ ऐसे तत्व हैं जो तत्व इसको मरने नहीं देते।
इसकी जीवन वैल्यू बहुत ज़्यादा है। तो विवेकानंद ने पहले दिन भाषण नहीं दिया। विवेकानंद का भाषण पहले दिन नहीं हुआ। पहले दिन तो सिर्फ ये हुआ कि आप अपना परिचय कराइए कि आप हैं कौन, क्योंकि सारे डेलीगेट जो थे अपना अपना परिचय करा रहे थे। तो अपने परिचय की बजाय अपने धर्म का थोड़ा सा परिचय करा के अपना परिचय कराते थे, मैं फला हूँ, फला धर्म का रिप्रेजेंटेटिव हूँ, मेरा धर्म ये। पर विवेकानंद ने अपने धर्म की बजाय भारतीय संस्कृति का परिचय कराया, और क्योंकि उन्होंने कहा कि मैं उसी फिलॉसफी को मानता हूँ जो मेरे भारत की प्राचीन फिलॉसफी है, इसलिए जब वो अपना परिचय कराने के लिए पहले दिन केवल परिचय का, इंट्रोडक्शन का उनका भाषण था, उसमें उन्होंने कहा कि मैं उस देश से आया हूँ, अपना नाम नहीं लिया कि मैं कौन हूँ, क्या हूँ, कितना बड़ा संन्यासी हूँ या क्या, ये कहा कि मैं उस देश से आया हूँ जिस देश में सभी धर्मों का, सभी पूजा पद्धतियों का, जो आदमी भगवान को जिस रूप में मिलना चाहे उसी रूप में उसका, उस धर्म का आदर किया जाता है। अब जब ये बात कही तो लोग बड़ी दत्तचित्त होकर सुनने के लिए खड़े हो गए। तो उसके बाद उन्होंने कहा कि let me introduce myself, मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ अमेरिका के की बहनों और अमेरिका के भाइयों। और जैसे ही अमेरिका वालों ने पहली बार ये सुना था कि अपनापन कोई आदमी बोल सकता है तो अपनापन भी हो सकता है, तो इतनी तालियां बजी इस बात पर ही, क्योंकि अमेरिकन कल्चर में कहीं अपना, अब सारी कल्चर में फॉर्मेलिटी फॉर्मेलिटी है, कहीं किसी, किसी जगह भी, थोड़ी सी जगह भी ऐसा नहीं है कि वहाँ अपनापन या अफेक्शन या कुछ इस तरह की चीज़ हो। तो उन्होंने जैसे काफ़ी देर तक तालियां बजती रहीं, बल्कि मौका नहीं मिला सुनने का, फिर बड़ी मुश्किल से शांत किया उसने जो प्रेसिडेंट थे उन्होंने। तब इन्होंने कहा कि मेरे कंट्री में कहीं भी पक्ष, मैं उस देश का रिप्रेजेंट, उस कल्चर को रिप्रेजेंट करता हूँ, आपने अपने अपने धर्म का परिचय दिया एक्सक्लूसिव, लेकिन मेरा धर्म एक्सक्लूसिव नहीं है। My philosophy is inclusive philosophy, जिसमें सारे से सारे मौजूद हैं। और उसमें क्या है कि उन्होंने कहा कि हमारे देश का ये इतिहास है पुराना दार्शनिक इतिहास, कि जब दुनिया में दमन हो रहा था, धर्म के नाम पर लोगों को कुचला जा रहा था, धर्म के नाम पर लोगों को मारा जाता था, तो it was my country that gave, जिन्होंने उनको रिफ्यूज दी, उनको शरण दी और ये कहा कि हम पूजा पद्धति में विश्वास नहीं करते, आप कोई सी भी पूजा पद्धति अपनाओ, हमारे देश में आ जाओ और हमारी संस्कृति के साथ मिल जाओ। तो विवेकानंद जी ने सारे उदाहरण दिए। उन्होंने कहा जब रोमन्स, रोमन एम्पायर जब फैली दुनिया के अंदर, तो रोमन एम्पायर वालों ने क्या किया कि यहूदियों को उनके ही देश से निकाल दिया।
जो यहूदियों की मातृभूमि थी, यहूदियों की जन्मभूमि थी जेरूसलम, उस जेरूसलम से ही उन्होंने कहते इससे बड़ा और क्या अत्याचार होगा। धर्म के नाम पर अत्याचार हमारी संस्कृति ने कहीं नहीं किए। इंडियन कल्चर ने धर्म के नाम पर कोई अत्याचार नहीं किया। लेकिन रोमन एम्पायर जो इतना दावा करती है कि सबसे बड़ी दुनिया के एम्पायर थी, उन्होंने क्या किया कि अपनी ताकत के नशे में, पॉलिटिकल पावर के नशे में अपने धर्म को इम्पोज करने के लिए कि हमारे पास अब पॉलिटिकल पावर आ गई, हम लोगों को अपने धर्म में इम्पोज कर लें, तो उन्होंने क्या किया, यहूदियों को यरूशलेम से निकाल दिया। और कहते कुछ यहूदी इधर भागे, कुछ उधर भागे, वहाँ उनको बड़ी कठिनाइयाँ पड़ी, कहीं उनका प्रोसिक्यूशन हुआ, कहीं उनको मारा गया। लेकिन मेरे कंट्री में जब आए यहूदी, और आज तक वहीं मेरे कंट्री में बसे हुए हैं वो उस ज़माने से, रोमन एम्पायर के ज़माने से, वहाँ उनको जगह दी गई। जो उनके पूजा के स्थल हैं वो बनाने में किसी ने उनका विरोध नहीं किया। मेरा कंट्री कोई विरोध नहीं करता, मेरी कल्चर कोई विरोध नहीं करती। तो मेरी कल्चर जो है, this is my philosophy of life, कि मेरी कल्चर में यहूदियों को उनके पूजा स्थान बनाने की आज्ञा दी गई और आज, आज तक बने हुए हैं वो पूजा स्थान। तो कहते इसी तरह से कहते पारसियों को जब ईरान से निकाला गया, इस्लाम का तूफ़ान चला बड़ा भारी, और उन्होंने पारसियों को कहा कि एक हाथ में तलवार है और एक हाथ में हमारी कुरान है, या तो आप अपना पारसी धर्म छोड़ करके और हमारे इसको स्वीकार कर लो, नहीं तो कत्ल कर देंगे। कितने पारसी मारे गए वहाँ धर्म के नाम पर। लेकिन कहते जो अपने धर्म को बचाना चाहते थे वो बहुत मामूली सौ, डेढ़ सौ, दो सौ आदमी जो थे वो ईरान से भाग करके आए। हमने उनसे नहीं पूछा कि तुम किस वे में पूजा करते हो भगवान की। इंडिया के किसी भी सीयर ने, संत ने, किसी भी हमारे फिलोसफर ने उनसे ये नहीं पूछा। परसिक्यूशन हो हुआ है रिलीजन के नाम पर, और रिलीजन के नाम पे जो परसिक्यूशन है वो इंडिया के लिए बड़ी स्ट्रेंज चीज़ है। अच्छा, रिलीजन के नाम पे मारा गया आपको, अरे ये तो बड़ी अजीब बात है, हमारे यहाँ तो कभी रिलीजन के नाम पे मारते नहीं। तो इंडिया वालों ने ये नहीं पूछा कि तुम्हारा रिलीजन कौन सा है। उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ कि क्या रिलीजन के नाम पर भी मारा जा सकता है, पूजा पद्धति के नाम पर भी। तो कहते उन्होंने पारसियों को अपने यहाँ शरण दी और पारसियों को कहा कि हम तुम्हारी पूजा पद्धति को तलवार के ज़रिए से या कलम के ज़रिए से नहीं बदलेंगे। Our religion, हमारा जो रिलीजन है, हमारी जो कल्चर है, वो सबको समावेश करती है। तो इसलिए हमने पारसियों को भी अपने यहाँ जगह दी और आज तक हालांकि वो लिमिटेड नंबर में हैं, बहुत लिमिटेड हैं, लेकिन हमने उनको जगह दी और उनके पूजा स्थल बनवाए। This is my culture, this is my philosophy कि हम सब धर्मों का आदर करते हैं। उसके बाद उन्होंने अपने दो चार श्लोक भारतीय संस्कृति के कोट किए उसमें सबसे पहला श्लोक जो उन्होंने कोट किया, कहते हैं इफ़ यू वांट टू, अगर आप ये जानना चाहते हो कि भारतीय फिलोसफी क्या है, if you want to know कि इंडियन कल्चर क्या है, तो कहते हैं मैं दो श्लोक कोट करता हूँ। एक श्लोक उन्होंने कोट किया और उन्होंने कहा कि ये मेरी, मेरा जो है पढ़ा लिखा या विद्वान आदमी इन श्लोकों को नहीं मानता। मेरी दादी बिल्कुल पढ़ी लिखी थी, लेकिन वो इंडियन कल्चर में पली थी। दादी जो थी वो इंडियन कल्चर के अंदर उसकी हुई थी, इसलिए सुबह उठते ही वो भगवान से कहा करती थी कि जिस तरह सारी नदियाँ टेढ़ी मेढ़ी सीधी नदियाँ उत्तर की तरफ बह, पश्चिम की तरफ बहने वाली, पूरब की तरफ बहने वाली, दक्षिण की तरफ बहने वाली, सारी नदियाँ अंत में जा कर के अनंत समुद्र में लीन हो जाती हैं। अमेरिका की नदियाँ भी समुद्र में लीन हो जाती हैं, रूस की नदियाँ भी। तो विवेकानंद कहने लगे मेरी दादी को तो पता ही नहीं था कि दुनिया की कितनी नदियाँ हैं, लेकिन उसको ये पता था कि कोई नदी ऐसी नहीं है जो समुद्र में जाके लीन ना होती हो। तो कहते हैं इसलिए वो सबसे पहले भारतीय दर्शन का एक श्लोक पढ़ा करती थी, वो ये श्लोक था और कहते हैं दिस इज़, यही मेरा फेथ है, यही फेथ मैं यहाँ इंट्रोड्यूस करने आया हूँ, this is my faith, I am introducing you, कि ये मेरे इस फेथ को मैं रिप्रेजेंट करने आया हूँ। मेरा फेथ ये है कि कोई भी नदी टेढ़े रास्ते से जा रही हो, सीधे रास्ते से जा रही हो, पूरब की तरफ जा रही हो, पश्चिम की तरफ जा रही हो, दक्षिण की तरफ जा रही हो, वो सारी की सारी अनंत समुद्र में जा कर के मिल जाती हैं। इसी तरह किसी भी रूप में भगवान को किया, किसी भी रूप में किया हुआ नमस्कार, किसी रूप में किया हुआ उसका पूजा का रूप, वो अंत में जा कर के गोविंद को ही प्राप्त होता है, भगवान को। आप चाहे किसी रूप से चले जाओ, टेढ़े रूप से चले जाओ, और समुद्र में जा कर के वो ऐसी लीन हो जाती हैं कि उनके जल को अलग करना मुश्किल हो जाता है। गंगा के जल को नर्मदा के जल से कौन अलग करेगा? नर्मदा अलग समुद्र में जाके मिली है, गंगा अलग मिली है, लेकिन जब अनंत में मिल गई तो सारी की सारी एक हो गई अनंत में। तो मेरा कंट्री, मेरी फिलोसफी कहती है कि जब तक आप पूजा पद्धति अपने तरीके करते हो तो वो किस तरह करते हो कि जो आपकी चिंतन की पद्धति है, जैसी आपकी सोच है, जैसी आपकी बुद्धि है, उसके हिसाब से आप चूज़ करते हो कि कौन सा रास्ता है। लेकिन आपका लक्ष्य वही होता है जो हमारा लक्ष्य है। आपके लक्ष्य में जितने दुनिया के धर्म बैठे हैं, और उस पर उन्होंने कहा कि आपने इसलिए इसलिए जिसने भी इंट्रोड्यूस किया है अपने आप को, उसने इंट्रोड्यूस किया है अपने पंथ को, अपने रास्ते को, कि this is the way that our पैगंबर या हमारा प्रॉफिट जो है वो ये, उसने ये रास्ता दिखाया इस नदी को जाने का।
आपने कहा इसने दिखाया, तो आपने रिलीजन की तो बात ही नहीं की, किसी ने रिलीजन की बात ही नहीं की। हर आदमी ने पंथ की बात की है, रास्ता दिखाने की बात की है। This is the way I am talking of religion. धर्म क्या है ये मैं बता रहा हूँ, और धर्म यह है अनंत। भारतीय संस्कृति में जो परम सत्य है वो अनंत है। वहाँ उसको किसी भी रूप में पूजो और कहते हैं ये मेरी इसी को मैं रिप्रेजेंट करने के लिए आया हूँ। दूसरा उन्होंने गीता का श्लोक वहाँ सुनाया। उन्होंने गीता के श्लोक में यो माम यथा प्रपद्यन्ते तांस्तथैव भजाम्यहम्, जो मुझे जिस रूप में पूजता है, जो मुझे जिस रूप में भजता है, मैं उसको उसी रूप में उसकी आस्था को दृढ़ कर देता हूँ। तो उसने कहा कि तुम जो यहाँ सारे मैं आप, तुमने जो अपना परिचय कराया है, तुमने कहा है कि बस ये हमारा है रास्ता, इस रास्ते को मानो तब तो श्रद्धा दृढ़ होगी। और कहते मेरा, मेरी कल्चर क्या कह रही है? मेरी कल्चर कह रही है कि जो अनंत है उसके लिए एक रास्ता नहीं हो सकता, उसके लिए रास्ते, रास्ते भी अनंत होंगे। और जब अनंत रास्ते होंगे तो वो कहते हैं कि तू मुझे किसी भी रूप में याद कर ले। कहते हैं यहाँ पर जो बैठे हैं ईसाई वो गॉड कहेंगे, जो यहूदी बैठे हैं वो यहोवा कहेंगे, जो पारसी बैठे हैं वो अहिर मज़दा मुद्दा कहेंगे, और जो धर्म के बौद्ध बैठे हैं वो उसको कहेंगे महाबुद्धा, जो जैन बैठे हैं वो कहेंगे जैनी, ये हमारा जैन, जैन धर्म का सबसे ऊंचा आचार्य। लेकिन मैं क्या कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि हमारा जो पंथ है वो एक रास्ता नहीं बताता। तुमने अपने रास्तों की बात की है कि this is way, but my philosophy is this, is this कि कोई सा भी वे जो वे है, they will all lead to the same, एक ही एक ही जगह पहुँचेंगे, वो लक्ष्य एक ही है। तो I am representing that culture. वहाँ इतना हालत हुई कि इंडिया की कल्चर इतनी महान है, इंडिया की फ़िलॉसफी इतनी महान है। आज पहला ही इंट्रोडक्शन हो रहा है, अब तक तो लोग समझते थे इंडिया की बड़ी घटिया कल्चर है। तो जब लोगों को तो उन्होंने कहा कि आज मैं एक घोषणा करता हूँ बाय इंट्रोड्यूसिंग में, मेरा लेक्चर तो अभी पर, हिंदू धर्म पर परसों होगा, लेकिन मैं आज ये एक बता रहा हूँ कि आज जो हमारे welcome के लिए बड़ी ज़ोर ज़ोर से घंटियाँ बजी थीं, कहते आज मैं ये घोषणा कर रहा हूँ कि ये जो घंटियाँ बजी थीं ये welcome की घंटियाँ नहीं है हमारी, उन्होंने कहा जी फिर क्या है? उसने कहा कि जिन्होंने तलवार के द्वारा, जिन्होंने कलम के द्वारा मानवता पर अत्याचार किए हैं और अपना पंथ ज़बरदस्ती एकाग्र पंथ लेकर के और उस एकाग्र पंथ के नाम पर अत्याचार ही अत्याचार किए हैं, खून बहाया है लोगों का, रक्त बहाया है, हज़ारों लोगों को कत्ल कर दिया। ये घंटियाँ मैं उनके लिए बता रहा हूँ कि आज ये घंटियाँ welcome की घंटियाँ नहीं हैं, लेकिन उस अत्याचार, उस सांप्रदायिकता, उन्होंने सांप्रदायिक का शब्द है उसको हिंदी में कहा उन्होंने कि मतलब अंग्रेजी में सांप्रदायिक का अर्थ जो लोगों को समझ लें कि एक एक्सक्लूसिवनेस, और उन्होंने कहा कि धर्म के नाम पर अत्याचार, जिन्होंने ये सारे काम किए हैं, आज ये घंटियां जो हैं they will prove the curfew on their knell of their parting. आज वो उनके ये उनकी, क्योंकि चर्च में क्या होता है जब कोई आदमी मरता है तो उसकी अर्थी पहले चर्च में ला के रखते हैं, फिर वहाँ कर्फ्यू बजता है। कर्फ्यू के आवाज़ से सुन कर के लोग जाते हैं कि आज कोई मर गया, तो चर्च में आकर के श्रद्धा से उसको विदा करते हैं। तो कर्फ्यू जो पार्टिंग विदाई का, जब ये विदाई का संदेश होता है कि अब ये आदमी हमेशा के लिए जा रहा है, तब ये कर्फ्यू बजाया जाता है। तो कहते हैं ये welcome की घंटियाँ नहीं हैं, आज मेरा देश मेरी संस्कृति कह रही है कि ये सारी घंटियाँ जो धर्म के नाम पर जिन्होंने अत्याचार किए हैं, एक्सक्लूसिवनेस के नाम पर कि सिर्फ हमारा ही रास्ता सही है और तलवार लेकर के दूसरों को मारा है, जिन्होंने कलम लेकर दूसरों की संस्कृतियों को नष्ट किया है और उसके नाम पर अत्याचार किए हैं उन्होंने मानवता के ऊपर, आज वो सब संस्कृतियाँ नष्ट हो जाएंगी। मैं जब हिंदू धर्म के बारे में बताऊंगा कि कितना विशाल मेरी संस्कृति है, I shall tell my philosophy of life, ये मैं बताऊंगा तो आपको पता लगेगा कि ये घंटियाँ क्या हैं। ये घंटियाँ मौत का पैगाम है, मौत की घंटियाँ बज रही हैं। आज ये मौत की घंटियाँ बज रही हैं। तो इतनी दृढ़ता के साथ उन्होंने बात कही, ये नहीं डरे वो निर्भीक होकर के कि लोग मेरे ऊपर हमला कर देंगे। अगले दिन क्या हुआ कि अमेरिका के अखबारों ने ये कहा कि जो विवेकानंद ने बड़े फोर्सफुली इस बात को कहा है, उसने कहा कि time has come that Indian culture and Indian philosophy will dominate all over the world. अखबारों ने लिख दिया। यही चीज़ फिर हिंदुस्तान के अखबारों ने रिपीट की कि आज ये सिद्ध हो गया है कि ये जो पार्टीशन फिलॉसफीज हैं, दुनिया की ऐसी फिलॉसफी हैं जो एक दूसरे को अलग करती हैं, एक्सक्लूसिव फिलॉसफी जो है सारी की सारी, ये सारी की सारी अब समाप्त होने का समय आ गया है। विवेकानंद ने अनाउंसमेंट कर दी है कि इस it will prove the death knell, ये तो मौत का घंटा सिद्ध होगा ये जो आज सारी हुई है। तो विवेकानंद ने भारतीय दर्शन का, वेदांत का इंट्रोडक्शन इस तरह से कराया।